नमस्कार साथियों, BPSC SOLUTION पर आप सभी का स्वागत है। INDIAN POLITY का यह पार्ट टू है। पहला सवाल है, संविधान सभा का गठन किसके सिफारिश पर किया गया? तो संविधान सभा का गठन जो है यह कैबिनेट मिशन की सिफारिश पर किया गया, तो ऑप्शन नंबर सी सही है। कैबिनेट मिशन भारत कब आया? तो कैबिनेट मिशन जो है भारत 24 मार्च 1946 को आया था, तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला सवाल है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना किस देश के संविधान से लिया गया है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यूएसए। भारतीय संविधान की प्रस्तावना यूएसए के संविधान से लिया गया। अगला सवाल, प्रस्तावना की भाषा किस देश से लिया गया है? तो प्रस्तावना की भाषा जो है यह ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झंडा दिवस किस तिथि को मनाई जाती है? तो झंडा दिवस जो है यह मनाई जाती है आपको 22 जुलाई को, ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल है, उद्देश्य प्रस्ताव को किसने पेश किया था? तो उद्देश्य प्रस्ताव को जो है यह पंडित जवाहरलाल नेहरू ने पेश किया था, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा की प्रथम बैठक कब की गई? तो संविधान सभा की प्रथम बैठक जो है यह किया गया आपका 9 दिसंबर 1946 को, ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल, संविधान दिवस किस तिथि को मनाई जाती है? तो संविधान दिवस जो है यह 26 नवंबर को मनाई जाती है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल, मूल संविधान किस भाषा में लिखी गई थी? तो मूल संविधान जो है यह अंग्रेजी भाषा में लिखी गई थी, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 10 है कि संविधान सभा का प्रारूप किसने तैयार किया था? तो यह हो जाएगा आपका option number C, B N Rao. तो संविधान सभा का प्रारूप जो है यह बी एन राव के द्वारा जो है तैयार किया गया था। अगला सवाल है, संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान को कब अंगीकृत किया गया? तो यह 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत किया गया, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैबिनेट मिशन के अध्यक्ष कौन थे? तो कैबिनेट मिशन के अध्यक्ष जो थे ये थे Pethick Lawrence, option number C. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 13 है कि संविधान सभा में महिलाओं की सदस्य संख्या कितनी थी? तो ये हो जाएगा आपका 15, ऑप्शन नंबर सी। संविधान सभा में महिलाओं की सदस्य संख्या 15 थी। अगला सवाल, कैबिनेट मिशन के तहत संविधान सभा में सीटों की संख्या कितना निश्चित किया गया था? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, तीन सौ नवासी।
आगे बढ़ते हैं, पाकिस्तान के लिए पृथक संविधान सभा कब गठित की गई थी? तो यह किया गया था आपका 26 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल, संविधान सभा चुनाव में मुस्लिम लीग को कितने सीटें प्राप्त हुई थी? तो इस लीग को जो है तिहत्तर सीटें प्राप्त हुई थी, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा चुनाव में कौन सी देसी रियासत को प्रतिनिधियों ने भाग नहीं लिया था? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी हैदराबाद। अगला सवाल, संविधान सभा का गठन कब किया गया? तो संविधान सभा का गठन जो है जुलाई उन्नीस सौ छियालीस को किया गया, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो झंडा समिति के अध्यक्ष थे doctor Rajendra Prasad, option number B. Next question, संविधान सभा की प्रथम बैठक में कितने सदस्यों ने भाग लिया था? तो ये हो जाएगा आपका 207, ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 21 है कि संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया था? तो सच्चिदानंद सिन्हा को जो है अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था, तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो ये थे आपका B N Roy, option number C. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तेईस है, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया था? तो अस्थायी अध्यक्ष जो है यह डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुना गया था, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पहली बार किस क्षेत्र में निर्वाचित हुए थे? तो भीमराव अंबेडकर जो है पहली बार पूर्वी बंगाल से निर्वाचित हुए थे, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, संविधान सभा में कांग्रेस के कुल कितने सदस्य चुने गए थे? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी 208। अगला सवाल, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहा है? तो संवैधानिक उपचारों के अधिकार को जो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भारतीय संविधान की आत्मा कहा है, तो ऑप्शन नंबर डी सही है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, संपूर्ण संविधान कब लागू हुआ? तो संपूर्ण संविधान जो है 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान को तैयार करने के लिए कुल कितनी समितियां गठित की गई थी? तो कुल जो है तेरह समितियां गठित की गई थी, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला सवाल, प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो प्रारूप समिति के अध्यक्ष जो थे ये थे आपका doctor Bhimrao Ambedkar, option number C. Next question है, कि प्रारूप समिति में कुल कितने सदस्य थे? तो इस समिति में जो है टोटल सात सदस्य थे, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। भारतीय संविधान की आत्मा कहलाता है, तो भारतीय संविधान की आत्मा जो है यह कहलाता है आपको प्रस्तावना, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रस्तावना में पहली बार संशोधन कब किया गया? तो प्रस्तावना में पहली बार संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के प्रारूप पर कितने दिनों तक बहस हुई थी? तो यह हुआ था आपका 114 दिनों तक बहस हुआ था, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान सभा के द्वारा राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया गया? तो यह अपनाया गया आपको 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा द्वारा राष्ट्रगान को कब अपनाया गया? तो संविधान सभा द्वारा राष्ट्रगान को जो है यह अपनाया गया आपको 24 जनवरी 1950 को, तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। भारत का संविधान है, तो भारत का संविधान जो है अंशतः कठोर और अंशतः लचीला है, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। तो ये थे इस वीडियो का छत्तीस सवाल। इसके अलावा जो है आप लोग हमसे टेलीग्राम पे भी जुड़ सकते हैं, टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पर जो है आप लोगों को डेली दो से तीन वीडियो मिलेगा। दोस्तों में शेयर भी कर सकते हैं। जय हिंद।